जय हिंद दोस्तों, Impact Academy के यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। आज हम करेंगे ट्रिग्नोमेट्री की क्लास नंबर सेवन। पिछली क्लासों में हमने किया था कई बेसिक, बिल्कुल स्टार्टिंग से किया था हमने टेबल के बारे में, जीरो से नब्बे तक के जो एंगल है उनके बारे में हमने डिस्कस किया था। आज जो हम करेंगे वो करेंगे क्लास नंबर सात में जो एंगल है थीटा, उसके बारे में डिस्कस, भाई एंगल कैसे निकालते हैं, ठीक है, उसके बारे में काम करेंगे, ठीक है। तो एक बार जुड़ जाएं जल्दी जल्दी, और आवाज़ किस तरीके से आ रही है वो बताते रहना। आवाज़ क्लियर है तो बता दीजिएगा, जल्दी जल्दी जुड़ जाएं। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, राम राम, सत श्री अकाल। क्लास सात करेंगे आज डिस्कस। जिन बच्चों ने क्लास नंबर छः तक नहीं देखा है वो अपने Telegram Channel पे जाएं, उस पर सभी लिंक भी है, सभी पीडीएफ भी है, या फिर अपने यूट्यूब चैनल पे जाएं, उस पर सारी वीडियो मिल जाएंगी आपको। Impact Academy Hisar. पहली बार जो जुड़ा है उस बच्चे को भी समझ में आएगा, बस आपको वैल्यू पता होना चाहिए भाई जीरो, तीस, पैंतालीस, साठ, नब्बे, ये कितनी कितनी है, ठीक है। तो कर दे शुरू। देखो स्टार्टिंग में बिल्कुल बेसिक बताऊंगा मैं आपको, उसके बाद उसके ऊपर काम करेंगे हम। जैसे क्वेश्चन आपके सामने है, इसने क्या बोला भाई two sine, two sine two theta बराबर है रूट थ्री, और थीटा का मान आपसे पूछा है। इसने बोला भाई एंगल क्या होगा, थीटा क्या होगा। देखो सबसे पहले हम क्या करेंगे, दो को इस साइड लेके जाएंगे, दो को इस साइड ले जाओ, साइन टू थीटा बराबर है root three by two, two theta बराबर है रूट थ्री बाई टू।
देखो दो को इस साइड ले जाओ, साइन टू थीटा बराबर रूट थ्री बाई टू। अब ये बताओ root three by two sine में कहां पे मान होता है? रूट थ्री बाई टू होता है सिक्सटी डिग्री पे, कहां पे होता है? सिक्सटी। तो साइन टू थीटा बराबर है साइन, इसकी जगह पे क्या लिख सकते हैं? साइन सिक्सटी डिग्री, ठीक है। तो साइन से साइन कैंसिल आउट हो जाएगा, टू थीटा बराबर सिक्सटी, तो दो इस साइड आके डिवाइड में हो जाएगा, साठ बटे दो बोले तो तीस डिग्री। तो एंगल कितने डिग्री का है? तीस डिग्री का। आज हम एंगल के ऊपर काम करेंगे, हम आज हम कोण के ऊपर काम करेंगे, ठीक है। थीटा एंगल कितने डिग्री का है, ठीक। देखो दोबारा देखो, दो को इस साइड ले आएंगे हम, ठीक है, एक सिंगल टर्म में कन्वर्ट कर लेंगे उसको, और उसके बराबर जो वैल्यू होगी उसको हम पुट कर देंगे। देखो कैसे, दो को इस साइड लेके आए, रूट थ्री बाई टू हो गया। अब ये सोचो आप, आपको सोचना है ये, ये देखो आपको ऐसे रूट थ्री बाई टू तो कोस का मान भी होता है, कोस का मान होता है मगर साइन से कोस कभी कटता नहीं है, ये बात ध्यान रखो। जो इस साइड है वही इस साइड होगा तभी तो कटेगा ना भाई। जैसे भाई दो एक्स बराबर है तीन एक्स, अब एक्स से एक्स कब कटेगा? जब दोनों सेम वैल्यू है, सेम टर्म है दोनों, ठीक है। तो एक्स से एक्स कटेगा हमारा, तो एक्स से एक्स कटेगा, ठीक है। तो वही बात यह है, सेम टर्म होगी तो हम तभी इसको काट सकते हैं, समझ गए बात, ठीक है। ऐसे ही देखो इसको हम देखते हैं, इसे ले आओ, कोस थ्री थीटा बराबर वन बाय टू। अब कोस में वन बाय टू कहां पे होता है? कोस में वन बाय टू कहां पे होता है? Three theta cos three theta cos three theta is equal to cos sixty degree पे होता है। कहां पे होता है? सिक्सटी डिग्री पे। तो कोस से कोस थ्री थीटा बराबर साठ, थीटा बराबर साठ बटे तीन बोले तो बीस। जल्दी जुड़ जाओ एक बार फटाफट, जल्दी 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 जुड़ जाए एक बार फटाफट। आ रही बात सुन में?
ठीक है, देखो आगे देखते हैं क्या बोला इसने, root three tan two theta minus three is equal to zero. Angle theta हमें यहां पर बताना है, ठीक है, एंगल थीटा हमें यहां पर बताना है। देखो तीन को उस साइड ले जाओ, देखो कैसे, root three tan theta tan two theta बराबर थ्री। अब ये इस साइड आके डिवाइड में हो जाएगा, टेन टू थीटा बराबर है थ्री बाय रूट थ्री। अब रूट थ्री को क्या लिख सकते हैं, root three into root three divided by root three, तो कट जाएगा, क्या बचेगा हमारे पास, रूट थ्री बचेगा, टेन टू थीटा बराबर रूट थ्री। अब आप बताओ टेन रूट थ्री कहां पे होता है, टेन रूट थ्री होता है सिक्सटी डिग्री पे, कहां पे होता है, सिक्सटी डिग्री पे। तो टेन टू थीटा बराबर है टेन सिक्सटी डिग्री, तो टेन से tan cancel out, two theta बराबर साठ, तो थीटा का वैल्यू कितना आएगा, तीस डिग्री, कितना आएगा, थर्टी डिग्री। आ रही बात समझ में, कोई दिक्कत तकलीफ कर लोगे? देखो इसको भी ऐसे करते हैं हम। इसने क्या बोला, वैल्यू पुट करनी है, वैल्यू पुट कर दो, दो तरीके से हो जाएगा, या तो वैल्यू पुट कर दो या फॉर्मूला बनना। देखो साइन ए कोस बी माइनस में कोस ए साइन बी, है ना, फॉर्मूला बन रहा है ना। देखो मैं क्या कर रहा हूं, साइन टू थीटा, या तो वैल्यू पुट कर दो मेरे भाई, साठ कि, किसका होता है, रूट थ्री बाय टू और तीस वन बाय टू, ठीक है, रूट थ्री बाय टू, साठ का साइन सिक्स थर्टी यही होता है, root three by two, root three by two, ठीक है, कोस है ना, minus cos sixty one by two, और ये भी क्या होता है one by two, value multiply कर दो, साइन टू थीटा बराबर थ्री बाय फोर माइनस का वन बाय फोर, ठीक है, one by four, sine two theta बराबर है कितना बच जाएगा, एलसीएम आया चार, तीन में से एक गया दो, दो बटे चार, दो बटे चार बोले तो एक बटे दो। अब ये बताओ साइन एक बटे दो कहां पे होता है, साइन वन बाय टू किस पे होता है, साइन तीस डिग्री पे होता है, कहां पे होता है, तीस डिग्री पे होता है, ठीक है, तो कट जाएगा ये टू थीटा बराबर थर्टी, तो थीटा कितना आएगा तीस बटे दो बोले तो पंद्रह डिग्री, कितने डिग्री, पंद्रह डिग्री। उतार लो, एंगल कितना हो जाएगा यहां पर फिफ्टीन डिग्री हो जाएगा। जल्दी जल्दी उतारो उतारो जल्दी।
ठीक है, देखो इसको मैं क्या कर रहा था, एक तरीके से और कर सकते हो, कैसे, थोड़ा सा ऊपर कर देता हूं मैं। देखो क्या बोला इसने, sine sine two theta, sine two theta, ये हो गया sine A cos B cos A sine B, sine A cos B cos A sine B क्या होता है, साइन ए माइनस का बी, साइन ए माइनस का बी, मैंने आपको फॉर्मूले बता रखे हैं, ठीक है। देखो सेम टू सेम बन गया यहां पर, कैसे, साइन टू थीटा बराबर साइन तीस डिग्री, साइन से साइन गया, टू थीटा बराबर तीस, तो एंगल कितने डिग्री का हो जाएगा यहां पर, पंद्रह डिग्री का हो जाएगा। आप इस तरीके से भी कर सकते हो, ठीक है। अरे बात समझ में, आज हम काम कर रहे हैं एंगल के ऊपर, अभी एक बार बेसिक बता रहा हूं, उसके बाद क्वेश्चन करेंगे, ठीक है। किस किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं वो सारे बता रहा हूं मैं आपको अभी, ठीक है। उसके बाद हम क्वेश्चनों को करेंगे, ठीक है ना। देखो नेक्स्ट, जैसे इसने क्या बोला, टू कोस थीटा बराबर वन, और जो एंगल है वो जीरो से बड़ा है और नब्बे से छोटा है, जीरो से बड़ा है और नब्बे से छोटा है, क्या जो एंगल जो हमारा निकलेगा वो एंगल, मतलब मेरा कहने का मतलब है एग्जामिनर ये कह रहा है भाई तुक्का भी मारो ना तो ना तो उसका उत्तर आएगा जीरो और ना आएगा उसका उत्तर नब्बे, कहीं मतलब दो ऑप्शन तो गए यदि है तो, समझे ना बात, मतलब तुक्का भी मारो तो ये कह रहा है इनके बीच का एंगल पे मारना है, ठीक है, मगर तुक्के से काम नहीं चलेगा, तो बीच के तो बहुत सारे एंगल होते हैं, ठीक है, जीरो से नब्बे तक के बहुत सारे एंगल हो जाएंगे, ठीक है। अब देखो, अब इसको इस साइड ले जाओ, कोस थीटा बराबर वन बाय टू। अब ये बताओ कोस वन बाय टू कहां पे होता है, कोस वन बाय टू कहां पे होता है, साठ डिग्री पे होता है, कहां पे होता है, सिक्सटी डिग्री पे। तो कोस थीटा बराबर कोस साठ डिग्री, तो एंगल कितना हो जाएगा, साठ हो जाएगा। यहां पर एंगल कितना हो जाएगा हमारा, साठ। अब इसको इस साइड ले जाओ, यहां पर जाएगा तो क्या हो जाएगा, cos square theta, cos square theta बराबर वन बाय फोर। अब एक बात बताओ, ये स्क्वायर उस साइड जाके क्या बनेगा, रूट बनेगा, स्क्वायर उस साइड जाके रूट बनेगा, तो ये इसका रूट क्या होगा, वन बाय रूट टू होगा, वन बाय टू होगा, सॉरी वन बाय टू, क्योंकि इसका वर्गमूल एक, इसका वर्गमूल दो। तो कोस थीटा बराबर वन बाय टू कहां पे होता है, कोस साठ पे होता है, तो थीटा कितना हो जाएगा, साठ डिग्री हो जाएगा, कितना हो जाएगा, साठ। उतारो, तो दोनों का आंसर क्या आ जाएगा यहाँ पर, 60 डिग्री आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद कर लोगे, आ रही बात समझ में? राम राम सभी को। ये कह रहा है चैप्टर कब खत्म होगा? ये चैप्टर होगा एक महीने में खत्म, ठीक है, ध्यान रखना, एक महीने में खत्म होगा ये। देखो सेम टू सेम है, दो को ऐसा ले आओ, साइन स्क्वायर थीटा बराबर one by four, sine square theta बराबर वन बाय फोर, ठीक है, sine square theta is equal to one by four हो गया, स्क्वायर उस साइड जाके क्या बनेगा, रूट बनेगा। साइन थीटा बराबर वन बाय टू लिख दूं, एक स्टेप और कर देते हैं, one by two. Sine theta one by two क्या होता है, साइन थर्टी पे होता है, तो थीटा कितना डिग्री आ जाएगा, थर्टी डिग्री आ जाएगा। एंगल कितना डिग्री आ जाएगा हमारा, थर्टी डिग्री। आ रही बात समझ में? इसमें भी इस तरीके से इसको इस साइड ले जाओ, टू कोस थ्री थीटा बराबर वन, टू को इस साइड ले आओ, कोस थ्री थीटा बराबर वन बाय टू। अब कोस वन बाय टू कहां पे होता है, सिक्सटी डिग्री पे होता है, तो कोस थ्री थीटा तीस नहीं है, ये थ्री थीटा है, ठीक है, कोस सिक्सटी डिग्री, तो कोस से कोस गया साठ, तो तीन से डिवाइड करें तो कितना हो जाएगा, बीस डिग्री हो जाएगा। क्या हो जाएगा, ट्वेंटी डिग्री। क्या हो जाएगा, ट्वेंटी डिग्री हो जाएगा, बीस डिग्री हो जाएगा। वेरी गुड, बहुत बढ़िया। जिन बच्चों का बीस आया बिल्कुल सही है, ठीक है। ये छोटे मोटे एग्जामों की बात कर रहा हूँ, जो बिल्कुल बेसिक से बता रहा हूँ, ठीक है। छोटे एग्जामों में भी और बड़े एग्जामों में भी ऐसे क्वेश्चन रहते हैं एंगल के हिसाब से, ठीक है। कई बच्चे क्या करते हैं, यहाँ पे ऑप्शन से एंगल भी पुट कर देते हैं, उससे भी आंसर आ जाएगा, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। एंगल पुट करोगे ना, एंगल पुट करके देखो वन के बराबर जो बना रहा है आंसर वही है। एंगल पुट करोगे जो वन बाय टू के बराबर आ रहा है आंसर वही है, मगर एंगल किन के बीच का होना चाहिए, जीरो और नब्बे के मिड का होना चाहिए, बीच का होना चाहिए, कोई भी हो, ठीक है। देखो ऐसा ही क्वेश्चन है, दो को इस साइड ले जाओ, क्या बोला, साइन टू थीटा बराबर है रूट थ्री बाय टू, कहां पे होता है, साठ डिग्री पे होता है, sine sixty degree, two theta बराबर साठ, तो थीटा कितना हो जाएगा, तीस डिग्री हो जाएगा। थीटा कितना हो जाएगा, तीस डिग्री। देखो क्या बोला इसने, टेन फाइव थीटा बराबर वन। एक बात बताओ, टेन वन कहां पे होता है, कमेंट करके बताओ जल्दी जल्दी, टेन वन वन कहां पे होता है? बहुत बढ़िया, टेन वन कहां पे होता है, पैंतालीस पे। टेन फाइव थीटा बराबर टेन पैंतालीस डिग्री, ठीक है। टेन से टेन गया, five theta is equal to forty five degree, theta is equal to forty five by five बराबर कितना हो जाएगा? नौ डिग्री। एंगल कितने डिग्री का है? नौ का। उतारो। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बिल्कुल बिल्कुल बढ़िया, सही आ रहा सबका आंसर। आनंद आ रहा है क्या? समझ में भी आ रहा है क्या? ये बताओ फटाफट जल्दी, समझ में आ रहा है या वैसे बैठे हो फोन के आगे? हाँ, फोन लैपटॉप जो भी है, ठीक है। तो करें शुरुआत, ठीक है। ये मैंने अब तक आपको बेसिक बताया है, ठीक है। इसी टाइप के हम क्वेश्चन करेंगे आज, ठीक है। एंगल निकालना आपको, भाई उस साइड ले जाओ, ये देखो इससे मिलता जुलता किसका टेबल है। जीरो से नब्बे तक के बीच में हम काम कर रहे हैं। कल मैंने आपको टेबल यही बताया था, जीरो और नब्बे के बीच की टेबल के बारे में हमने डिस्कस किया था, ठीक है। तो लेट्स स्टार्ट। पहला क्वेश्चन क्या बोला, रूट थ्री साइन थीटा बराबर कोस थीटा, एंगल हमें बताना है कितने डिग्री का होगा। उसके बाद two sine theta by two is equal to one, angle बताना हमें थीटा कितने डिग्री का होगा, ठीक है। जल्दी, बिल्कुल बच्चा टाइप क्वेश्चन है, बिल्कुल बच्चा टाइप। देखो इसको कोस को इस साइड ले जाओ और रूट थ्री को उस साइड ले जाओ। देखो क्या कर रहा हूं मैं, sine theta is equal to divided by cos theta one by root three. अब साइन बाय कोस क्या होता है भाई? साइन बाय कोस क्या होता है? टेन थीटा होता है। क्या होता है? Tan theta. और root three, one by root three किसका होता है? Tan thirty degree, tan thirty degree. Angle क्या आ रहा है? थर्टी डिग्री। कितना आ रहा है? थर्टी डिग्री। बहुत बढ़िया। और सेकंड का, सेकंड का फटाफट हरी अप, बिल्कुल आसान है। दो को इस साइड ले जाओ, दो को इस साइड ले जाओ भाई। Sine theta by two, one by two, one by two किसका होता है? वन बाय टू किसका होता है? थर्टी डिग्री। किसका होता है? Sine thirty.
साइन से साइन गया, theta by two is equal to thirty, दो से मल्टीप्लाई कर दो कितना हो जाएगा साठ डिग्री। क्या आ रहा है, theta is equal to sixty degree. बहुत बढ़िया, नब्बे नहीं आएगा बच्चे, साठ, सिक्सटी डिग्री। सेकंड का सिक्सटी और फर्स्ट का थर्टी। नंबरिंग करके बता करो, मुझे पता नहीं चलता भाई कौन से का बता रहे हो आप, ठीक है भाई। First is equal to thirty, second is equal to sixty degree. आ रही बात समझ में, कोई दिक्कत तकलीफ? ठीक है, आनंद की अनुभूति हो रही है ना? देखो करो फिर, let's start. Root three tan two theta is equal to cos sixty plus में sine forty five and cos forty five. और नीचे है अगला क्वेश्चन चार number, tan theta is equal to sine forty five cos forty five into cos forty five plus sine thirty degree. Hurry up, जल्दी फटाफट करो जल्दी। थर्ड का क्या आ रहा है, थर्ड का जल्दी बताएं। थर्ड का पंद्रह, बहुत बढ़िया, ठीक है, बिल्कुल बढ़िया। चुटकुले नहीं सुना सकते भाई, ठीक है, टाइम नहीं है चुटकुले सुनाने का। आनंद लो तुम, आनंद, ठीक है, आनंद फानंद में जिंदगी काटो। देखो वैल्यू पुट कर दो फटाफट, root three tan two theta is equal to, value put कर दो। कोस सिक्सटी डिग्री क्या होता है, कोस सिक्सटी होता है वन बाय टू प्लस में वन बाय रूट टू, पैंतालीस है ना, one by root two into one by root two, root two into root two पूरा टू हो जाएगा। इसको यहां पर सोल्व कर देते हैं, आधा प्लस का आधा, क्योंकि ये टू हो गया पूरा, और आधा आधा क्या होता है, वन होता है। अब वन को इस साइड ले जाओ, tan two theta is equal to one by root three. अब एक बात बताओ, tan one by root three किसका होता है, tan one by root three होता है टेन किसका, tan two theta is equal to tan thirty degree. Two theta is equal to thirty, तो थीटा कितना हो जाएगा, पंद्रह डिग्री। कितना हो जाएगा, पंद्रह, फिफ्टीन डिग्री। यही आया सबका। उसके बाद इसमें भी ऐसे करेंगे, tan theta is equal to one by root two One by root two into one by root two plus में वन बाय टू, वही बात है, one by root two, one by root two, root two root two की मल्टीप्लाई क्या हो जाएगी, टू हो जाएगी ना भाई। तो आधा आधा पूरा हो गया ना एक। अब ये बताओ टेन थीटा मेरे भाई वन कहां पे होता है, पैंतालीस डिग्री पे। किस, किस पे होता है, 45 डिग्री। किस पे होता है, 45 डिग्री पे होता है, ठीक है। टेन पैंतालीस वन होता है। आ रहा समझ में? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, मतलब एक्टिव है कई बच्चे, बहुत बढ़िया। एक्टिव रहोगे तो आपको ही फायदा है भाई, ठीक है, कुछ ना कुछ ले जाओगे। मोह माया त्याग कर यहां पर ध्यान दो भाई। पांच नंबर करो जल्दी। ऐसा क्वेश्चन पहले मैं करवा चुका हूं साइन की फॉर्म में, ये कोस की फॉर्म में है। वैल्यू पुट भी कर सकते हो और एंगल भी बन रहा है। कोस ए कोस बी प्लस में साइन ए साइन बी किसका होता है, कोस ए माइनस बी का होता है। किसका होता है, कोस ए माइनस बी का। वहां से भी कर सकते हो और आप वैल्यू पुट भी कर सकते हो, दोनों तरीके मैं आपको बता दूंगा, टेंशन मत लेना। फटाफट उत्तर बताओ जल्दी, आंसर क्या आएगा। बहुत बढ़िया, पंद्रह, बिल्कुल सही बोले, पंद्रह। देखो cos two theta is equal to, value put कर दो, cos sixty one by two thirty root three by two plus क्या होता है हमारा root three by two into one by two. Cos two theta is equal to root three by four plus में root three by four. LCM क्या आएगा, एलसीएम आएगा फोर टू रूट थ्री, दो से काट देंगे इसको, क्या आएगा cos two theta is equal to root three by two. एक बात बताओ मुझे, रूट थ्री बाई टू कहां पे होता है कोस में, तो cos two theta is equal to cos thirty degree पे होता है। कहां पे होता है, थर्टी डिग्री पे। तो two theta is equal to thirty degree, theta कितना हो जाएगा, पंद्रह हो जाएगा। उससे भी आसान तरीका क्या है हमारा, उससे भी आसान तरीका मैंने आपको पहले ही बताया था, इससे भी कर सकते हो आप। किस तरीके से, देखो यहां पे करवा देता हूं, टेंशन मत लो। कोस टू थीटा, एक बात बताओ, cos A into cos B plus में साइन ए साइन ए into sine B, इसका फॉर्मूला होता है कोस ए माइनस बी का फॉर्मूला होता है। तो यहां पर फॉर्मूला बन गया ना क्या, कोस ए माइनस बी। तो कोस टू थीटा बराबर कोस थर्टी डिग्री, समझ गए बात। कोस थर्टी क्या होता है, सॉरी कोस से कोस काट दो, टू थीटा एंगल तो निकालना ही है ना, वैल्यू नहीं निकालनी हमें, एंगल निकालना है। Thirty, theta is equal to thirty by two is equal to fifteen, answer कितना आ जाएगा फिफ्टीन। आ रही बात समझ में? किसी भी तरीके से आप निकाल सकते हो, आप एंगल से भी निकाल सकते हो, आप वैल्यू पुट करके भी निकाल सकते हो, जो आपको आसान लगे उस तरीके से आप निकाल लेना, मगर छोड़ना नहीं है, ठीक है, छोड़ना नहीं है, इसको तोड़ना है। किस तरीके से तोड़ना, दो तरीके से तोड़ना मैंने आपको बताया, मगर छोड़ना नहीं है, ठीक है। तो देखो नेक्स्ट करो, बिल्कुल आसान क्वेश्चन है। एंगल थीटा हमें बताना है यहां पर, जल्दी आंसर जल्दी जल्दी करें फटाफट। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, सुनील कुमार ने बहुत जल्दी आंसर दिया, बहुत बढ़िया। देखो वन को उस साइड ले जाओ, three tan square theta is equal to one, ये थ्री साइड जाके डिवाइड में हो जाएगा ना भाई। अब स्क्वायर उस साइड जाके क्या बनेगा, रूट बनेगा, क्या बनेगा, रूट। और वन का रूट वन और इसका रूट क्या आएगा, रूट थ्री, और वन बाय रूट थ्री किसका होता है, थर्टी डिग्री। किसका होता है, थर्टी डिग्री। एंगल कितने डिग्री का आएगा, थर्टी, ठीक है। करो करो, एंगल क्या आएगा, फाइंड थीटा। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, काफी बार एग्जामों में आया है और अच्छे अच्छे एग्जामों में आया है। एच एस एल में मैंने देखा है इसको, सी जी एल में मैंने इसको देखा है, ठीक है, ठीक है, सी डी एस में इसको देखा है, तो बहुत अच्छा क्वेश्चन है, करो। देखो दो तरीके आपके पास है, या तो आप इसको इक्विवेलेंट कर दो, कैसे? अब हमने टेबल हमने देखी, टेबल हमने देखी थी one root three, root three कहां पे मान होता है? रूट थ्री होता है टेंजेंट पे, ठीक है। अब इक्विवेलेंट कैसे करेंगे भाई, ये वन है ये भी वन हो जाए। मैं, मैं कहता हूं भाई एक्स को वन कैसे बना सकते हो आपको, सर एक्स से ही भाग कर दो वन हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। मैं कहूंगा बहुत बढ़िया तरीका भाई ये तो। मैं कहता हूं वाई को वन कैसे बनाओ, सर वाई से भाग कर दो वन हो जाएगा। मैं कहता हूं भाई टू ए को वन कैसे बनाओगे, आपको सर टू ए से ही भाग कर दो ना वन हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, नो प्रॉब्लम। मैंने कहा ये तो भाई अच्छा तरीका फिर तो आपका, मतलब इक्विवेलेंट इसको करेंगे कैसे, देखो भाई यहां पे वन है तो यहां पे वन हो जाए, यहां पे ऐसी वैल्यू हो जाए कि वो रूट थ्री मान हो उसका, मतलब इक्विवेलेंट। क्या करेंगे इसको इक्विवेलेंट करेंगे। देखो कोस से डिवाइड कर दो, divided by cos theta, divided by cos theta. देखो इसको भी कोस से डिवाइड कर दो, इसको भी कोस से डिवाइड कर दो, इसको भी कोस से डिवाइड कर दो, इसको, इसको भी कोस से डिवाइड। ऐसा क्यों किया मैंने देखा, देखो माइनस माइनस प्लस प्लस एक जैसी टर्म है, एक जैसी ऊपर एक जैसी नीचे, एक जैसी ऊपर एक जैसी नीचे। ऐसा क्वेश्चन पहले, पहले करवा चुका हूं, ठीक है, ध्यान रखना, तो बताऊंगा कौन से तरीके से करवाया था, काट दो, ठीक है। हमारे पास क्या था यहां पर, is equal to one minus root three, one plus में रूट थ्री, ठीक है। तो क्या हो गया हमारे पास, ये हो गया वन माइनस टेन थीटा, क्योंकि साइन बाय कोस क्या होता है, साइन बाय कोस टेन होता है, वन प्लस में tan theta is equal to one minus root three, one plus में रूट थ्री। अब देखो one one minus minus one one plus plus tan theta tan theta tan theta root three, इसका मतलब वन वन है। टेन थीटा का मान क्या है यहां पर, इसका मतलब यहां पर जब टेन थीटा का वैल्यू जब हम 60 डिग्री रखेंगे, जब टेन थीटा का मान 60 डिग्री हो तो इसका मतलब ये इसके बराबर आ रहा है, तो इसका मतलब क्या हुआ, एंगल कितने डिग्री का यूज हो रहा है, होना है यहां पर कितने डिग्री का होना है, 60 डिग्री का। आ रही बात समझ में?
ठीक है। या फिर एक मैंने आपको तरीका बताया था सी एंड डी रूल, क्या बताया था मैंने? सी एंड डी रूल, क्या? Component divider rule, component divider rule मैंने आपको इसी में बताया था, ठीक है। मैंने कहा था नीचे वाले टर्म को प्लस कर देंगे और उसी को क्या कर देंगे, एक बार माइनस कर देंगे, ठीक है, ऐसे बताया था ना। देखो कैसे, अभी बता देते हैं आपको। इसको ऊपर ले जाओ, जोड़ दो इसको, एक बार जोड़ दो और एक बार घटा दो। क्या कह रहा है ये? Cos theta minus sine theta, इसी को जोड़ दो, कोस थीटा प्लस में साइन थीटा। तो एक स्लाइड और ले लेते हैं अपन। देखो हमारे पास क्वेश्चन क्या था, cos theta minus sine theta, cos theta plus में sine theta, one minus root three, one plus में रूट थ्री। क्या यही क्वेश्चन था हमारा? ठीक है, लिख दिया मैंने, अगले पेज पे हम इसको कर रहे हैं, ठीक है, यही था हमारे पास। देखो तो C and D rule, C and D rule क्या था? सी एंड डी रूल में इसी को जोड़ दो और इसी को क्या कर दोगे, माइनस। कैसे? देखो कोस थीटा माइनस में sine theta plus cos theta plus में साइन थीटा। अब इसी को माइनस कर देंगे, मैंने कहा सिर्फ कुछ नहीं है, साइन साइन का फर्क है। कोस थीटा माइनस में sine theta minus cos theta plus में साइन थीटा। वही काम यहां करना है, वन प्लस माइनस का root three plus one plus में रूट थ्री, वन माइनस का रूट थ्री माइनस वन प्लस का रूट थ्री। मतलब जो डबल होता है उसको सिंगल बनाना है और जो सिंगल उसको क्या बनाना होता है, डबल बनाना होता है, ठीक है। तो यहां पर देखो क्या क्या कटता है, देखो ये प्लस और ये माइनस गए हो, ठीक है। अब ये देखो बाहर माइनस का निशान है, बाहर हमारा माइनस का निशान है तो ये माइनस का हो जाएगा और ये किसका हो जाएगा, माइनस का हो जाएगा। बाहर माइनस का निशान तो ये भी क्या हो जाएगा, फिर माइनस का हो जाएगा, और ये माइनस और ये प्लस कट जाएंगे, ठीक है। वही बात यहां पर देखो, ये प्लस और ये माइनस कैंसिल आउट हो जाएगा हमारा, ठीक है। ये बाहर माइनस का निशान है, ये माइनस का हो जाएगा, ये हमारा माइनस का हो जाएगा, उसके बाद ये और ये कटेंगे यहां पर। तो देखो क्या क्या बचा है, उसी को लिख रहा हूं मैं, cos cos two cos theta, नीचे साइन साइन, ये माइनस का है, ठीक है ना, minus sine two theta, two sine theta, Two sine theta is equal to, अब यहां से क्या बचा, वन और वन टू, और यहां से root three root three two root three, ठीक है, रूट थ्री रूट थ्री क्या हो जाएगा, टू रूट थ्री। देखो दो से दो उड़ा दो, दो से दो उड़ा दो, माइनस प्लस माइनस से माइनस कट जाएगा। हमारे पास क्या बचा, हमारे पास बचा cos by sine theta is equal to one by root three, मतलब cot theta is equal to one by root three. Cot theta one by root three कहां पे होता है, सिक्सटी डिग्री पे। कहां पे होता है, सिक्सटी डिग्री पे, यही है। अब पीछे देखो आंसर क्या आया था, पीछे सिक्सटी आया था, और यहां पे भी आंसर क्या आ रहा है, सिक्सटी आ रहा है। ये हमारा कंपोनेंट डिवाइडर रूल। करो करो जल्दी, ऐसे ही है, कई चिच्चड़ होते हैं चिच्चड़, और ये तो खलीला है जो कमेंट कर रहा ना, ये खलीला था, है ना, और तो चिच्चड़ होते हैं, खलीला था पूरा। आ रही बात समझ में? ध्यान दो अपने टारगेट पे, आपका टारगेट एक ही है, गवर्नमेंट जॉब लेना, ठीक है। देखो बहुत सारे ऐसे बच्चे होते हैं जो बहुत सारी अकेडमियों में घूमे हुए, बहुत सारी अकेडमियों में, ठीक है। और हमारे पुराने जो बुजुर्ग एक ही बात बोलते हैं, पड़ा पत्थर भारी होता है, ठीक है, ठीक है, पड़ा पत्थर भारी होता है हमेशा, ठीक है। तो मेहनत करो, एक जगह पे मेहनत करो, कहीं करो, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, हमें कोई प्रॉब्लम नहीं होती, ठीक है। कहीं भी पढ़ो, कहीं भी किसी भी चैनल पे पढ़ो, जो आपको अच्छा लगे वहां पे करो, ठीक है।
मगर किसी की बुराई मत करो, ठीक है। आपको समझ में आता है अच्छी बात है, नहीं आता तो और भी वेल एंड गुड है, ठीक है, ठीक है। आप बहुत महान इंसान हैं, ठीक है, पुरुष नहीं आप महान पुरुष हो, ठीक है। तो मेहनत करो, किसी की बातों में कोई ध्यान नहीं दो। आपको पता होगा हाथी अपनी धुन में सवार रहता है और चलता रहता है, और कुत्ते आपने देखा हो उसके पीछे भौंकते रहते हैं, ठीक है। मेहनत करो, अपना टारगेट एक ही होना चाहिए, ठीक है, अपना टारगेट एक ही होना चाहिए और वो होना चाहिए गवर्नमेंट जॉब, चाहे वो छोटी हो चाहे वो बड़ी हो, चाहे वो छोटी हो चाहे वो क्या हो बड़ी हो। मेहनत करोगे तो उसका फल आपको जरूर मिलेगा, आज नहीं तो कल खजाना यहीं से निकलेगा, और वह खजाना ऐसा होगा आप उम्मीद भी नहीं कर सकते भी जो आप चाहते थे वो इतना जल्दी मिल कैसे गया, ठीक है। समझ गए बात? करो जल्दी, हरी अप फटाफट। नाम इंपैक्ट है तभी कहते हैं इंपैक्ट पे कोई इंपैक्ट नहीं पड़ता जब तक हमारी मर्जी नहीं है, जब तक हम गलत नहीं तो कोई गलत नहीं बता सकता, ठीक है। मेहनत करो, अपनी धुन में सवार रहा करो, ठीक है, आनंद लो जिंदगी के, नहीं तो जिंदगी आपका ऐसा आनंद लेगी समझ में नहीं आएगी कहानी। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, करो करो जल्दी। सिंपल क्वेश्चन है, बिल्कुल सिंपल। देखो एक बात बताता हूं आपको, बहुत छोटी सी बात। आपने नंबर सिस्टम में यदि आपने वीडियो देखी होगी, ठीक है, फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन की यदि आपने वीडियो देखी है तो नहीं देखी तो कोई बात नहीं, मैं बता देता हूं आपको, छोटा सा बेसिक बताऊंगा। कभी भी दिमाग में बिठा लेना एक बात को, कभी भी जैसे हमने अलजेब्रा में क्वेश्चन पढ़ाया है x plus one by x is equal to two, और मैं हमेशा बताता हूं x plus one by x is equal to two कब हो सकता है, जब ये वन हो और ये वन हो तो क्या हो जाएगा भाई, टू हो जाएगा। और x plus one by x is equal to two, और आपसे पूछा भाई x की दो प्लस में वन बाय एक्स की दो क्या होगा। अब की बार Army में आया था क्वेश्चन, रिलेशन की भर्ती में आया था, Army में, Army Army नहीं, SSC, रेलवे, HTET, बहुत सारे एग्जामों में ऐसे क्वेश्चन आते हैं। एक बात दिमाग में फिट बैठा लो, एक दिमाग में गांठ बांध लो कि दो है तो प्लस का वैल्यू है, यहां पे प्लस है, x plus one by x equal to two है, तो हमेशा उसकी पावर कुछ भी हो, कुछ भी पावर आपसे पूछे तो हमेशा आंसर क्या आएगा मेरे भाई, दो होगा। आपसे कोई बोले x की पांच प्लस का वन बाय एक्स की पांच क्या होगा, टू होगा। x की पावर दो हजार इक्कीस चल रहा है, दो हजार बाईस में क्या होगा, टू ही होगा। अरे बात समझ में, वो कब होगा, जब x क्या हो, वन है, तो x की वैल्यू वन पुट करके देखेंगे तो वन प्लस का वन क्या होता है, टू होता है। वन प्लस का वन क्या होता है, टू होता है। और वही बात यहां पर देखो, हम हमें क्या दिया, साइन थीटा और साइन, ये बताओ मुझे साइन कोसिकेंट, सॉरी कोसिकेंट, कोसिकेंट किसका उल्टा होता है, साइन का। कोसिकेंट किसका उल्टा होता है, साइन का होता है। अब देखो ये क्वेश्चन वैसे ही नहीं बन रहा है, x प्लस में one by x is equal to two, x plus में one by x is equal to two, ठीक है।
समझ गए बात? अब ये वन कब होगा भाई? जब ये वन, ये टू कब होगा? जब ये वन हो, ये वन हो तो किसके बराबर आ रहा है? टू के बराबर आ रहा है। किसके बराबर आ रहा है? टू के बराबर आ रहा है। आ रही बात समझ में? जब ये वन हो, ये वन हो तो किसके बराबर आएगा? टू के बराबर आएगा, ठीक है। तो ये वन कब हो सकता है, बात ये है, डिपेंड इस पे करता है भाई ये वन कब होगा। वन आपको पता होना चाहिए, मैंने आपको कल भी बताया था, ये हमारा साइन का ग्राफ है और वन यहां पे होता है, मतलब एंगल कितने डिग्री का यहां पर यूज कर रखा है, एंगल कितने डिग्री का यूज कर रखा है, नब्बे डिग्री का यूज कर रखा है। एंगल कितने डिग्री का यूज कर रखा है, नाइंटी डिग्री का इसने यूज कर रखा है। देखो मैं इसको डिटेल में बता दूंगा आपको और शॉर्टकट से बता दूंगा, दोनों तरीके बता दूंगा। अभी तो मैं आपको बेसिक तैयार कर रहा हूं। भाई ये वन का, अ, टू है तो टू के बराबर हम अपनी तरफ से सोच सकते हैं भाई टू। अब टू कब हो सकता है, या तो ये खुद ही टू हो फिर ये जीरो होगा, मगर एंगल सेम है, एंगल सेम है, ठीक है। तो हमें पता भी ये वन और ये वन ये टू, बड़ा वैल्यू हो नहीं सकता क्योंकि फिर वो दो से बड़ा हो जाएगा, दो से बड़ा हमें बनाना नहीं है, ठीक है। समझ गए बात? अब देखो अभी करवाते हैं आपको, देखो डिटेल में, सबसे पहले मैं डिटेल में बता देता हूं आपको, उसके बाद इसका शॉर्टकट बता दूंगा। शॉर्टकट तो वैसे आपको पता ही चल गया भाई वन हम मान लेंगे नब्बे डिग्री के, ठीक है। अब देखो डिटेल में देखो, साइन थीटा इसको क्या लिख सकते हैं, वन अपॉन में sine theta is equal to two. Sine की इससे भी गुणा कर दो, इससे भी गुणा कर दो, मतलब एलसीएम क्या ले लिया हमने, साइन थीटा ले लिया। तो क्या हो गया, साइन स्क्वायर थीटा प्लस में one is equal to two sine theta. ये इस साइड आके क्या हो जाएगा, माइनस का हो जाएगा, sine square theta plus one minus में टू साइन थीटा। एक बात बताओ, ये क्या हो गया, ए की दो, ये क्या हो गया, बी की दो, क्योंकि एक की दो है ये। ये क्या हो गया, two A B, two A B, B क्या है अपना वन, तो किसका फॉर्मूला हो गया, इसका मतलब ये साथ में क्या है यहां पर वन है। किसका फॉर्मूला हो गया, साइन, यहां पे साइन ही लिख दिया, ए बी की बात कर रहे हैं हम, ए बी, ये बता रहा था भाई ये साइन है, ये अपना ए क्या है अपना, ए अपना साइन है और बी क्या है यहां पर यूज वन, साइन थीटा ए है और बी, किसका फॉर्मूला बन गया, ए माइनस बी का होल स्क्वायर, मतलब sine theta, sine theta minus one का होल स्क्वायर। समझ गए बात, इज इक्वल टू जीरो, ये इस साइड आएगा माइनस का हो जाएगा, इज इक्वल टू क्या बच जाएगा, जीरो बच जाएगा, ठीक है। अब स्क्वायर उस साइड जाएगा तो जीरो पे कोई फर्क नहीं पड़ना, जीरो के बराबर रहेगा, तो ये वन को ले जाओ, sine theta is equal to minus one बराबर जीरो, तो साइन थीटा क्या हो जाएगा वन, कहां पे होता है नब्बे डिग्री पे, इसका मतलब एंगल कितने डिग्री का यूज करना है, एंगल जीरो डिग्री, नब्बे डिग्री का यूज करना है। एक तो पूछा आपसे एंगल बताओ, और एक पूछा जब वैल्यू पुट करेंगे तो आंसर क्या आएगा, है ना, वैल्यू पुट करो तो आंसर क्या आएगा। तो यहाँ पर देखो साइन स्क्वायर 90 प्लस में कोसिकेंट स्क्वायर 90, ठीक है, तो 1 का स्क्वायर प्लस में 1 का square is equal to 1 plus का 1 is equal to 2। और मैंने आपको क्या बताया, 2 का हमेशा क्या होगा, 2 होगा। यदि एक नंबर, एक कोई भी साइन थीटा कोई भी एंगल है साइन कोस, मगर उसका क्या होना चाहिए, दूसरा उसका अपोजिट होगा, तो 2 का हमेशा आंसर क्या आएगा भाई, 2 आएगा यहां पर, ठीक है। 2 का हमेशा क्या आएगा यहां पर, 2 आएगा। समझ गए बात, क्योंकि दो वैल्यू 2 के बराबर तो उससे बड़ा कभी भी 2 से बड़ा होगा ही नहीं, ठीक है। कैसा भी क्वेश्चन आप देख लेना, ठीक है। आगे देखो मैंने क्या बताया आपको, एक तरीका और बताएंगे आपको, उसको हम ऐसे कर सकते हैं। देखो यदि आपको टेबल याद है, यदि आपको टेबल याद है, यदि आपको टेबल याद है तो आपको पता होना चाहिए भाई ये 1 होगा, जब ये 1 होगा तो ये किसके बराबर होगा, 2 के बराबर होगा। तो आप डायरेक्ट भी एंगल मान सकते हो, कितने डिग्री का, 90 डिग्री का। एंगल 90 डिग्री का मानोगे और पुट करके देखो, यदि वो 2 के बराबर बना रहा है, साइन 90 प्लस में कोसिकेंट 90, यदि इनका वैल्यू 2 के बराबर आ रहा है तो इसका मतलब हम आगे भी ये जो पूछता है आपसे साइन स्क्वायर 90 और कोसिकेंट स्क्वायर 90 का मान क्या होगा। ये मैंने आपको डिटेल में बताया। कई बच्चे कहते हैं सर डिटेल में बता दो, तो डिटेल में बताया, मगर आपको डिटेल करने की जरूरत नहीं है। हमें एग्जाम क्रैक करना है, हमें मास्टर नहीं बनना है, ठीक है। एग्जाम क्लियर करो और नौकरी लगो, ठीक है। तो सीधी सी बात यही है। तो एंगल हम डायरेक्ट भी यूज कर सकते हैं, 1 का स्क्वायर प्लस में 1 का स्क्वायर इज इक्वल टू क्या आएगा आंसर आपका, 2 आएगा। अरे बात समझ में, बिल्कुल सही बोले भाई सचिन आप, ठीक है। कर लोगे, करो नेक्स्ट, करो करो जल्दी। बात समझ में आ गई आपको, बहुत बढ़िया। क्या आंसर आएगा, जल्दी जल्दी हरी अप। दूसरों की बातों में ध्यान मत दिया करो आप, अपना ध्यान यहीं केंद्रित होना चाहिए। टेंशन काहे लेते हो, हम है ना आपके साथ। जल्दी।
डिटेल में करोगे वही होगा, डिटेल में बता देता हूं क्या था। कोस की सात थीटा प्लस में सिकेंट किसका होता है, कोस का उल्टा होता है, इजकल टू टू, मल्टीप्लाई कर दो, ये क्या हो गया, कोस की सात थीटा का होल स्क्वायर प्लस में one is equal to two cos की सात थीटा। इसको इस साइड ले आओ, कोस की सात थीटा का होल स्क्वायर प्लस में वन माइनस का टू कोस की सात थीटा इंटू वन। इसका मतलब ये अपना ए है, ये अपना बी है, और ये क्या हो गया टू इंटू ए बी, ठीक है। तो किसका है, ए माइनस बी का, कोस की सात थीटा माइनस वन का होल स्क्वायर, ठीक है। ए अपना क्या है, कोस की सात थीटा इज इक्वल टू क्या हो गया ये जीरो, स्क्वायर उस साइड जाएगा, जीरो पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, जीरो का रूट जीरो ही होता है हमारा। तो यहां पर क्या हो जाएगा, cos seven theta is equal to one, इसको क्या लिख सकता हूं मैं, कोस की सात थीटा इज इक्वल टू एक की पावर सात, सात से सात कट जाएगा, ठीक है। तो वन कहां पे होता है बताओ, वन कहां पे होता है, जीरो डिग्री। एंगल कितना यूज करना हमें, जीरो डिग्री यूज करना है, तो पुट कर दो कोस की सौ जीरो प्लस में सिकेंट की सौ यहां पर यूज करने हैं, ठीक, निन्यानवे जीरो, तो ये क्या हो गया one plus one is equal to क्या आएगा टू। और मैंने क्या बोला था, कोस का उल्टा सिकेंट है, जो जिसका उल्टा और टू के बराबर, तो आंसर भी क्या आएगा यहां पर टू आएगा। क्या आएगा टू। कर लिया, करो करो जल्दी, हरी अब जल्दी, आंसर तो आ ही चुका है मगर मैं आपके कमेंट में सुनना चाहता हूं इसका आंसर क्या आएगा, फटाफट जल्दी हरी अप, दस नंबर और ग्यारह नंबर जल्दी।
ये टू कब होगा? जब ये वन होगा, ये वन होगा। अब ये बताओ मुझे वन कहां पे होता है? वन होता है कितने डिग्री पे? पैंतालीस डिग्री पे। कहां पे होता है? 45 डिग्री पे, ठीक है। तो इसका मतलब एंगल कौन सा यूज करना हमें? 45 डिग्री का एंगल यहां पर यूज करना। मैंने आपको बताया था जो जिसका उल्टा है और टू के बराबर, तो आंसर भी क्या आएगा उसका? टू आएगा। तो पुट कर दो, टेंजेंट सो 45 कोट सो 45, तो वन की पावर हंड्रेड, वन की पावर चाहे लाख हो, क्या रहता है वो? वन ही होता है। वन प्लस का वन आंसर क्या आएगा? टू आएगा। क्या आएगा आंसर? टू। बिल्कुल सही बोले आप, बहुत बढ़िया। तो यहां पर देखो, यहां पर भी वही है, एंगल कितने डिग्री का यूज करना हमें? एंगल हमें 45 डिग्री का यूज करना है। एंगल कितने डिग्री का यूज करना है? 45 डिग्री का। तो क्योंकि ये वन और ये वन किसके बराबर आ रहा है? टू के बराबर आया। जब एंगल 45 डिग्री का यूज करेंगे तो किसके बराबर आएगा? टू के बराबर आएगा। पुट कर दो, टेन की पचास फोर्टी फाइव प्लस में टेन की पचास फोर्टी फाइव, तो वन प्लस का वन क्या हो जाएगा? टू हो जाएगा। वन प्लस का वन क्या हो जाएगा? टू हो जाएगा। ठीक है, कर लोगे? करो जल्दी। बहुत बार, सबसे ज्यादा बार क्वेश्चन पूछा गया है ये, ध्यान रखना, सबसे ज्यादा बार क्वेश्चन पूछा गया है ये, ध्यान रखो। इस फॉर्म में डाल देता है क्वेश्चन, तो वही है, है तो मांगे वो मगर घूंघट में है, समझ गया ना बात। क्वेश्चन पिछला देखो ध्यान से, क्वेश्चन पिछला सेम टू सेम, बस कोट को क्या लिख दिया? वन अपॉन में टेन, समझ गए बात, वन अपॉन में टेन लिख दिया। तो वही बात यहां पर टेन थीटा प्लस में one by tan theta is equal to two, क्या पूछा? टेन की पावर दो हजार बाईस प्लस में टेन की पावर दो हजार तेईस, ठीक है। तो इसका मतलब क्या बोला, ये वन होगा, ये वन होगा, तभी तो टू के बराबर होगा। समझ गए बात, ये वन होगा, ये वन होगा, तभी तो किसके बराबर होगा? टू के बराबर होगा। वन प्लस का वन is equal to two, तो इसका मतलब एंगल कितने डिग्री का यूज करना है? 45 डिग्री का यूज करना है। कितने डिग्री का यूज करना है? 45। क्यों? क्योंकि टेंजेंट 45 क्या होता है? वन होता है। तो यहां पे पुट करो, देखो टेन दो हजार बाईस फोर्टी फाइव प्लस में टेन दो हजार तेईस फोर्टी फाइव, तो वन प्लस का वन तो क्या हो जाएगा? टू हो जाएगा। तो आंसर क्या आएगा आपका? टू आएगा। समझे बात, कोई दिक्कत तकलीफ हो जाएगा? ठीक, आगे देखो नेक्स्ट, देखो मैं बताता हूं, ये क्वेश्चन Army के लिए इंपॉर्टेंट है, Army के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पेपरों में आया है, इसलिए मैंने डाल रखा है बेसिक बीच में। तीनों क्वेश्चन Army पूछ चुका है, Army और airforce, इन दो चीजों में मैंने बहुत बार पेपरों में देखा है, बहुत बार, मैक्सिमम टाइम्स ये क्वेश्चन पेपर में रहता है, ये बात ध्यान रखना, ध्यान से सुन ले बात को। ये बोलता है साइन थीटा बराबर कोसिकेंट थीटा, थीटा का मान क्या होगा? Tan theta cot theta, theta का मान क्या होगा? सिकेंट थीटा कोसिकेंट बराबर है तो थीटा का मान। इन तीनों का आंसर 45 डिग्री आएगा। क्यों आएगा? क्योंकि एक बात बताओ, टेन, साइन और कोस कहां पे बराबर होते हैं? 45 डिग्री पे बराबर होते हैं। साइन और कोस जो है कहां पे बराबर होते हैं भाई? 45 डिग्री पे बराबर होता है। टेन और कोट कहां पे बराबर होते हैं? टेन और कोट भी कहां पे बराबर होते हैं? 45 डिग्री पे बराबर होते हैं। कहां पे बराबर होते हैं? 45 डिग्री पे। और सिकेंट और कोसिकेंट कहां पे बराबर होते हैं? 45 डिग्री पे बराबर होते हैं। तो सबके आंसर क्या आएंगे? 45 डिग्री आएंगे। बिल्कुल, बहुत बढ़िया। ठीक है, कर लोगे? कोई दिक्कत तकलीफ? करो। ऐसा ही क्वेश्चन है, सेम टू सेम करके देखो, तो थोड़ा सा लेवल बढ़ाया मैंने, थोड़ा सा बिल्कुल, मतलब एंगल तो आपको पता ही चल गया, एंगल तो आपको पता ही चल गया कितने डिग्री का यूज करोगे आप। एंगल कितने डिग्री का यूज करोगे? 45 का। क्यों? क्योंकि साइन थीटा और कोस थीटा किस पे बराबर होते हैं? 45 डिग्री पे बराबर होते हैं। इसने बोला find the two tan square theta plus में साइन स्क्वायर थीटा माइनस का 1। फटाफट जल्दी आंसर दो, कितना आंसर आएगा? एंगल नहीं बताना, वैल्यू निकालनी है यहां पर, जल्दी। एंगल मैंने आपको बता दिया है, वैल्यू बतानी है। देखो वैल्यू पुट करो, two into tan square forty five plus में sine square forty five minus one, two into one का स्क्वायर प्लस में वन बाय रूट टू का होल स्क्वायर माइनस का वन, टू प्लस में one by two minus one, ठीक है, one by two minus one. तो देखो कितना हो गया, आध दो में से एक गया एक, एक प्लस का आधा, डेढ़ आंसर आएगा भाई। कितना आएगा? डेढ़, तीन बटे दो या एक पॉइंट पांच आंसर आएगा, डेढ़ आंसर आएगा। ध्यान से देखें, तीन बटे दो बिल्कुल सही बोले सभी बच्चे, बहुत बढ़िया। कर लोगे? करो। कंडीशन दी है, इसने बोला साइन अल्फा प्लस में cos beta is equal to two, ठीक, साइन अल्फा प्लस में cos beta is equal to two. इसने बोला जो हमारा बीटा है वो जीरो के बराबर भी हो सकता है और जीरो से बड़ा भी हो सकता है, और जो अल्फा है, अल्फा हमारा 90 से छोटा भी हो सकता है और 90 के बराबर भी हो सकता है। और कंडीशन क्या दी है, अल्फा और बीटा दोनों बराबर भी हो सकते हैं, मगर अल्फा क्या होगा, बड़ा होगा किससे, बीटा से। करो, दो के बराबर कब हो सकता है, जब या तो ये दो हो, या तो ये दो हो, या फिर ये वन हो, ये वन हो, ये टू के बराबर होगा।
अभी हो सकता ना भाई, क्योंकि वन से तो बड़ा हो नहीं सकता। वन से बड़े, ये भी वन से बड़ा हो जाए, ये भी वन से बड़ा हो जाए, तो ये तो दो के से तो और भी बड़ा हो गया ना। हमें क्या करना है, ऐसे नंबर सोचो जो अल्फा में पुट करें और बीटा में एंगल पुट करें तो हमारा दो के बराबर आए। उसके बाद क्या सोचा, जल्दी कमेंट करके बताओ। मगर कंडीशन क्या दी है, कंडीशन भी देखनी है आपको, ये बात ध्यान रखो। कंडीशन भी देखो, बीटा जो है वो जीरो के बराबर हो सकता है मगर अल्फा से छोटा होगा, ये भी कंडीशन है, ये बात ध्यान रखो। और इसका मतलब क्या हुआ, अल्फा जो है नब्बे से छोटा नब्बे के बराबर हो सकता है, ठीक है। तो इसका मतलब ये हुआ, अल्फा जब हम नब्बे डिग्री का यूज करते हैं और बीटा जब हम जीरो, जीरो डिग्री का यूज करते हैं, अल्फा जब हम नब्बे डिग्री का यूज करते हैं, देखो साइन अल्फा नब्बे डिग्री और कोस बीटा जीरो, तो साइन नाइन्टी क्या होता है, वन, क्या होता है वन, और कोस जीरो क्या होता है, कोस जीरो भी वन होता है, तो टू के बराबर आ गया, इसके बराबर आ गया टू। दोनों एंगल सेम हो सकते हैं, मगर यहां पर कंडीशन ये भी तो दी है ना भाई, इसके अकॉर्डिंग, कंडीशन के अकॉर्डिंग तो चलना पड़ेगा ना आपको, कंडीशन भी तो देखनी पड़ेगी आपको, ठीक है। तो इसका मतलब यहां हुआ अल्फा जो है, अल्फा हमें नब्बे डिग्री का यूज करना है और बीटा हमें जीरो डिग्री का यूज करना है। तो करो फटाफट, साइन टू इंटू नाइनटी प्लस में जीरो थ्री, साइन एक सौ अस्सी बटे में तीन साठ, साइन सिक्सटी किसका होता है, root three by two, root three by two, यही आया है। वैल्यू पुट कर दी और कुछ नहीं किया मैंने, अल्फा की वैल्यू पुट कर दी, बीटा की वैल्यू पुट कर दी, जीरो है, एक सौ अस्सी में जीरो जोड़ेंगे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, बट डिवाइडेड बाय थ्री है और तीन से डिवाइड करें तो क्या आ जाएगा हमारा, साइन सिक्सटी डिग्री किसका होता है, रूट थ्री बाय टू का होता है। आ रही बात समझ में, कोई दिक्कत तकलीफ? ठीक है, चलो जल्दी जल्दी, बस खत्म होने वाली क्लास। क्या बोला इसने, ऐसा ही क्वेश्चन है सेम टू सेम है ना। हाँ, तो कोस स्क्वायर अल्फा प्लस में cos square beta is equal to two, tan cube theta alpha sorry plus में साइन की पांच बीटा क्या होगा, जल्दी।
इसमें कंडीशन नहीं दे रखी है ना, कंडीशन नहीं दे रखी है, कोस है, सेम वैल्यू मान लें, कोई दिक्कत नहीं है। देखो टू, टू कहां पे होता है, कोस टू आता ही नहीं है, देखा होगा आपने भाई वन बाई टू आया, रूट थ्री बाई टू आया, वन बाई रूट टू आया, जीरो आया, वन आया। ये ये कब होगा टू के बराबर, जब ये वन हो और ये वन हो। जब ये वन हो ये वन हो तो किसके बराबर होगा, टू के बराबर होगा। और वन कहां पे होता है, जीरो पे। इसका मतलब अल्फा भी कितने डिग्री का यूज करना है, जीरो का, और बीटा भी कितने डिग्री का यूज करना है, जीरो का। तो इसका मतलब अल्फा भी जीरो और बीटा भी हमारा क्या होगा, जीरो होगा। ठीक है, तो देखो टेन थ्री जीरो प्लस में साइन की फाइव जीरो। एक बात बताओ, टेन जीरो क्या होता है, जीरो होता है, प्लस साइन जीरो क्या होता है, जीरो होता है, साइन जीरो क्या होता है, जीरो होता है। ठीक है, तो आंसर भी क्या आएगा आपका, जीरो आएगा। करो जीरो प्लस में जीरो क्या आएगा, जीरो। मैं एक बार क्लास में पूछ रहा था, मैंने कहा जीरो प्लस जीरो क्या होता भाई, बोला सर दो जीरो। ठीक है, नहीं पता था बेचारे को, मगर उसके स्वाभिमान पर ठेस पहुंची तो उसको एहसास हुआ कि मुझे कुछ नहीं आता। उस दिन के बाद उस बच्चे ने पढ़ना शुरू किया और आज के दिन वही बच्चा armygd में सिलेक्टेड है। ठीक है, ऐसे ऐसे बच्चे मैंने जब लगते देखे हैं जो बच्चा जीरो प्लस जीरो दो जीरो बोलता है। हाँ, ये कह सकते हैं अब सर जीरो प्लस में जीरो बड़ा जीरो लिख दो, कोई दिक्कत नहीं, काम चल जाएगा। हाँ, जीरो चाहे लाख बार हो, उनको जोड़ने पर हमेशा क्या रहता है, जीरो रहता है। क्या रहता है, जीरो। जिसको चाय पीनी हो तो एकेडमी आके पी सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, आ रही है बात समझ में, है ना? करो। इसने बोला टेन थीटा माइनस में cos theta is equal to zero. क्या बोला इसने, साइन थीटा प्लस में कोस थीटा क्या होगा? बिल्कुल आसान क्वेश्चन, करो जल्दी। थैंक यू जोगिंदर, मेरा भी नाम जोगिंदर है, बहुत बढ़िया।
देखो इसको उस साइड ले जाओ, आपने किया है ना ऐसा क्वेश्चन, इसने बोला tan theta is equal to cot theta, दोनों बराबर कब होंगे? 45 डिग्री पे। कहां पे होंगे? 45 डिग्री पे। वैल्यू पुट कर दो ना भाई, साइन 45 प्लस में कोस 45, 1 बाय रूट टू प्लस है ना, प्लस प्लस में 1 बाय रूट टू, एलसीएम क्या आएगा? रूट टू, वन प्लस का वन, टू अपॉन में रूट टू। देखो टू को क्या तोड़ सकते हैं, ये छोटी छोटी टर्म में हमेशा याद रखो, root two into root two divided by क्या हो जाएगा? रूट टू कट जाएगा, क्या बचा? रूट टू। अब कई बच्चों के दिमाग में ये भी आएगा सर रैशनलाइज कर सकता हूँ, बिल्कुल कर सकते हो, कोई टेंशन काहे लेते हो। देखो रैशनलाइज करके दिखा देता हूं। मैंने कहा था नीचे का नंबर टोपी पहने हुए हो तो टोपी कैसे उतारेंगे, उसी नंबर से मल्टीप्लाई कर देंगे, उसी नंबर से डिवाइड कर देंगे। Two root two two, two से टू गए हो, क्या आंसर आएगा? रूट टू। क्या आएगा? रूट टू। समझ गए बात? बहुत बढ़िया। करो क्वेश्चन जल्दी, लास्ट क्वेश्चन है, जल्दी करो, लास्ट क्वेश्चन जल्दी, टाइम दे दिया आपको थोड़ा सा। नमस्कार सभी को, कुछ बच्चे अभी जुड़े हैं, राम राम, जय हिंद, जय भारत। जब भी जागो तभी सवेरा। करो जल्दी, कंडीशन भी दी है इसने, जल्दी आंसर निकालो भाई, जल्दी। लास्ट क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन। आज आपको कम से कम मैंने 30 क्वेश्चन करवाए हैं। आज थोड़ा सा टारगेट बड़ा था क्योंकि आसान क्वेश्चन थे, सोचता भाई कलेक्शन ज्यादा से ज्यादा हो तुम्हारे, तुम्हारे लिए, ठीक है, क्योंकि जितने ज्यादा क्वेश्चन करोगे उतना डर निकलेगा। ट्रिग्नोमेट्री में कुछ भी नहीं है जब तक, मगर जब तक आप खुद नहीं करोगे ना तब तक मैं कुछ नहीं कर सकता, कोई और टीचर कुछ नहीं कर सकता बेचारा, ठीक है, कोई भी कुछ नहीं करवा सकता आपको, ठीक है। तो आप मेहनत करो अच्छे तरीके से, ठीक है, सब कुछ समझ में आएगा। देखो थोड़ा सा सोचना था इसके बारे में, देखो कैसे कैसे होगा। देखो two sine square theta plus में, अब एक बात बताओ, चार को क्या लिख सकता हूं, चार को दो प्लस दो लिख सकता हूं ना भाई, ऐसे two cos square theta plus में टू कोस स्क्वायर थीटा।
ऐसे लिख सकता हूं क्या भाई, लिख सकता हूं ना ऐसे, दो और दो क्या हो गया चार, ठीक है। अब ये देखो, इसको देखो ध्यान से, इसको देखो प्यार, प्यार से देखना, घूर रहा है इसको प्यार से देखो ना भाई, देखो दो कॉमन ले लो, साइन स्क्वायर थीटा प्लस में cos square theta, two cos square theta is equal to three. ये क्या हो गया, वन के बराबर हो गया ना, क्योंकि साइन स्क्वायर थीटा प्लस में कोस स्क्वायर थीटा क्या होता है, वन होता है, ठीक है। Two into one is equal to, sorry plus two cos square theta is equal to three. अब टू साइड जाके क्या हो जाएगा, ये तो पूरा टू हो गया, टू साइड जाके क्या हो जाएगा, माइनस का हो जाएगा two cos square theta is equal to one, क्योंकि तीन में से दो गया एक हो जाएगा, ठीक है। टू इस साइड आके डिवाइड में हो जाएगा वन बाय टू। अब स्क्वायर उस साइड जाके क्या बनेगा, रूट बनेगा, क्या बनेगा, रूट बनेगा। कैसे, cos theta is equal to one by root two, किसका होता है one by root two, forty five degree, किसका होता है फोर्टी फाइव डिग्री। समझ गए बात, बहुत बढ़िया, पैंतालीस डिग्री। देखो दोबारा सुन लो, मैंने क्या बोला भाई, चार को हम तोड़ सकते हैं two cos square theta plus में टू कोस स्क्वायर थीटा। अब क्योंकि मैंने देखा टू साइन स्क्वायर थीटा, हमें पता है साइन स्क्वायर थीटा प्लस में कोस स्क्वायर थीटा होता है वन, ठीक है। अब इसका कॉम्बिनेशन इसके साथ हम बना देते हैं, ठीक है। अब टू कॉमन लेंगे, साइन स्क्वायर थीटा प्लस में कोस स्क्वायर थीटा क्या होता है भाई, एक होता है ना। अब दो की एक के साथ मल्टीप्लाई करेंगे दो रहेगा, दो इस साइड आके क्या हो जाएगा, तीन के पास आके माइनस का हो जाएगा, बच गया यहाँ पर वन, टू इस साइड आके डिवाइड में हो जाएगा, cos square theta equal to one by two, और स्क्वायर इस साइड आके रूट बनेगा, किसका होता है वन बाय रूट टू, ठीक है। वन बाय रूट टू किसका होता है, फोर्टी फाइव डिग्री का होता है। तो एंगल आपसे पूछा था फोर्टी फाइव डिग्री, कंडीशन क्या दी थी, जो एंगल हमारा जीरो से बड़ा और नब्बे के बराबर और छोटा है। आप एंगल भी पुट करके देख सकते हो, मैंने आपको बता भी दिया। यदि आपको कुछ भी समझ में ना आए तो आप ऑप्शन को पकड़ लो, ठीक है, ऑप्शन को पकड़ के उसको उठा के पुट करके देख लो, जो बराबर बना रहा है इसका मतलब वही हमारा क्या है, एंगल है यहाँ पर, ठीक है, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में आप, ठीक है। वीडियो आठ होगी, ठीक है, थोड़ा सा लेवल और बढ़ाएंगे, एंगल के ही बारे में बात करेंगे हम, ठीक है, मगर काम हमारा यही रहेगा जीरो और नब्बे के बीच में। उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे थोड़ा सा, ठीक है। मेहनत करते रहो, किसी की कुछ नहीं सुननी है बात आपको, भाई कौन क्या कर रहा है कौन कहाँ पढ़ रहा है इस पे डिपेंड नहीं करता, डिपेंड ये कर, करता है कि आप कितना पढ़ते हो, ठीक है। क्योंकि लोग तो अपने दुख से भी दुखी है और दूसरे के सुख से भी दुखी है, तो इसलिए आप किसी को नहीं सुननी है आपको अच्छे तरीके से। शेर जो है, शेर अपने दम पे जंगल का राजा होता है, उसको चुनाव लड़ने की जरूरत नहीं होती, ये बात आपको ही पता है और समाज को ही पता है, ठीक है। मेहनत करो अच्छे तरीके से, आप में कुछ एफर्ट होगा, आप में दम होगा तो राजा आप ही होगे, ठीक है। बढ़िया तरीके से मेहनत करो, हम आपके साथ हैं, इंपैक्ट आपके साथ है, पूरी फैमिली आपके साथ है, आप भी इंपैक्ट के सदस्य हो, ठीक है। थैंक यू, जय हिंद, जय भारत, वंदे।